studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत में आज़ादी के बाद अगर आप देखेंगे पहली बार ऐसा होगा कि Lok Sabha Speaker के पद को लेकर मामला फंस गया है। बेसिकली क्या है कि आज़ादी के बाद से लेकर अभी तक Lok Sabha Speaker के पोस्ट पर कभी भी इलेक्शन नहीं हुआ है। जी हाँ, कभी भी चुनाव नहीं हुआ है। जैसे कि राष्ट्रपति की हम बात करते हैं, प्राइम मिनिस्टर की बात करते हैं, ये सब संवैधानिक पद हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट हैं। उसी प्रकार से Lok Sabha Speaker का भी जो पोस्ट है वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होता है और बहुत सारे पावर्स होते हैं। वो सब कुछ हम डिस्कस करेंगे वीडियो में आगे। लेकिन यहां पर हुआ क्या है कि सबसे पहले खबर ये आई कि Om Birla जी, आप सबको पता होगा पिछला वाला जो सेवनटीन्थ लोकसभा था उसमें भी Om Birla जी चुने गए थे आपका लोकसभा स्पीकर पोस्ट के लिए। लेकिन क्या है कि पिछली बार जब वो चुने गए थे वो सर्वसम्मति से चुने गए थे। यहां पर ऑपोजिशन ने जैसे उनके खिलाफ या ऐसा कोई वोट नहीं डाला था, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है लोकसभा स्पीकर का जो पोस्ट है उसमें ऐसा कहा जाता है कि वो सभी दलों के लिए होते हैं। ऐसा नहीं है भले ही वो बीजेपी से चुनकर आए हैं, लेकिन लोकसभा जब स्पीकर पोस्ट पर जब आप बैठते हो तो आपको सबका ध्यान रखना होता है। लेकिन क्या हुआ है, अचानक से खबर आती है यहां पर आज दोपहर को कि जो K Suresh हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से, ये केरला से चुनकर आए हैं, इनको नॉमिनेट किया गया है ऑपोजिशन पार्टीज के द्वारा। मतलब पहली बार होगा Om Birla जी और K Suresh के बीच में चुनाव होगा और इसी के बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे, क्यों हुआ, क्या प्रॉब्लम आ गई, वो सारी चीजें आपको पता चलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कल से 26 ऑफ जून से हमारा जो नया बैच है अलग-अलग लैंग्वेजेस में ये स्टार्ट हो रहा है, 3 लैंग्वेजेस में। तो बेसिकली क्या है कि अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हो और ऐसा बैच चाहते हैं जिसके अंदर Prelims, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ मिल जाए आपको एक सिंगल बैच में, live classes, test series, personal mentor, 18 UPSC के बुक्स, ये सब कुछ आपको मिलेंगे। बस हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम discount किसी भी कोर्स किसी भी बैच में ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, जब से यहां पर लोकसभा चुनाव का जो नतीजा सामने आया है उसके बाद से कई कयास लगाए जा रहे थे कि इस बार लोकसभा में कौन स्पीकर बनेगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फाइनली आज सुबह सुबह खबर आती है कि बीजेपी की तरफ से यहां पर नॉमिनेट किया जा रहा है Om Birla जी को। ठीक है, तो मोस्ट प्रॉब्ली यही माना जा रहा था कि Om Birla जी स्पीकर बन जाएंगे दोबारा वापस से। तो क्या हुआ है कि यहां पर अचानक से करीब 11:30 बजे के आसपास खबर आती है कि कांग्रेस लेड जो इंडिया ऑपोजिशन ब्लॉक है उन्होंने K Suresh को उतारा है। अब देखिए, यहां पर अभी रिसेंटली आपको याद होगा प्रो टेम स्पीकर को लेकर भी काफी कुछ बहस हुई थी। तो यहां पर क्या है कि 8 बार चुन कर आते हैं केरला से K Suresh, कोडिकुनिल सुरेश। तो कांग्रेस पार्टी और ऑपोजिशन पार्टी का कहना था कि उनको प्रो टेम स्पीकर बनाना चाहिए क्योंकि वो सबसे ज्यादा बार चुनकर आए हैं, सीनियर मोस्ट हैं। लेकिन बीजेपी ने यहां पर क्या किया कि जो 7 टाइम्स एमपी हैं उड़ीसा से बीजेपी की तरफ से, उनको प्रो टेम स्पीकर बनाया।
तो अब क्या हुआ है यहां पर कि इलेक्शन होगा स्पीकर पोस्ट को लेकर। 1946 के बाद से, मतलब आजादी के बाद से कभी भी लोकसभा स्पीकर के पोस्ट को के ऊपर चुनाव नहीं हुआ है। तो अब ऐसा हुआ क्यों? देखो क्या था कि बीजेपी की तरफ से दो मिनिस्टर, एक तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी और पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर किरण रिजिजू, वो अपोजिशन को मनाने में लगे हुए थे कि देखिए जो लोकसभा स्पीकर का चुनाव होगा उसमें हम चाहते हैं कि सर्वसम्मति से हुआ जाए, जो कि हमेशा से होता आया है। क्योंकि जब आप लोकसभा के पोस्ट पर, स्पीकर पोस्ट पर बैठते हो तो आप सभी का ध्यान रखते हैं, सभी पार्टी आपके लिए एक इक्वल नज़रिए से होना चाहिए, मतलब एक तरह से यही है हमारे संविधान के अंदर। तो यहाँ पर क्या है कि कंसेंसस बिल्ड करने को लिए दिया गया था कि Om Birla जी का सर्वसम्मति से सब कुछ हो सके। लेकिन क्या होता है कि इंडिया ब्लॉक का यह कहना था कि देखिए कन्वेंशन के आधार पर अगर स्पीकर का पोस्ट रूलिंग पार्टी के पास गया है, मतलब बीजेपी के पास गया है, तो जो डेप्यूटी स्पीकर का पोस्ट है, देखो अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट हो जाता है डेप्यूटी स्पीकर, उनका जो पोस्ट है वो कांग्रेस पार्टी या ऑपोजिशन पार्टी के पास जाना चाहिए। तो उसके लिए अभी कहीं ना कहीं जो बीजेपी है वो रेडी नहीं हो रही थी। बीजेपी ये कह रही थी कि देखिए डेप्यूटी स्पीकर का जो पोस्ट का चुनाव होगा वो हम आगे देखेंगे कि किसको करना है किसको नहीं करना है, लेकिन हम चाहते हैं कि अभी Om Birla जी का जो नाम है वो सर्वसम्मति से पास हो जाए। अब देखिए ये स्पीकर का जो इलेक्शन है मैं आपको बता दूं कल होने वाला है। कल ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जून को सुबह ग्यारह बजे जब पार्लियामेंट का सेशन स्टार्ट होगा तब यहां पर चुनाव होगा, ठीक है। तो इसको लेकर इनफैक्ट आप देख पाओगे यहां पर जो पीयूष गोयल साहब हैं उन्होंने कहा कि पहली बार ये देखा जा रहा है कि डेप्यूटी स्पीकर को लेकर इतनी मांग हो रही है अपोजिशन पार्टीज के द्वारा, ये अच्छी पॉलिटिक्स नहीं है। यहां पर कौन बनेगा, हमारी तरफ बनेगा, उनकी तरफ बनेगा, इस तरह नहीं होना चाहिए। स्पीकर्स के पोस्ट, और चाहे डेप्यूटी स्पीकर हो या फिर स्पीकर, दोनों ही यहां पर किसी पार्टी से बिलोंग नहीं करते हैं, वो सभी के होते हैं एक तरह से। तो यहां पर कांग्रेस पार्टी को एक तरह से अलाउ करना चाहिए और कंटेस्ट नहीं करना चाहिए इस चीज को लेकर, ऐसा बीजेपी कह रही थी। खैर अब मैं आता हूं यहां पर स्पीकर के पोस्ट को लेकर। देखो हमारे संविधान में अगर आप देखोगे आर्टिकल 93 के अंदर इसका मेंशन किया हुआ है, और देखिए इसमें क्या लिखा है, the house of the people, मतलब लोकसभा की बात हो रही है, the house of people shall as soon as may be choose two members of house to be represent respectively speaker and deputy speaker. तो जैसे ही यहां पर नई लोकसभा बनती है तो तुरंत हाउस को कोशिश करनी चाहिए दो लोगों को चुना जाए, एक तो स्पीकर और दूसरा डेप्यूटी स्पीकर। तो देखिए आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि स्पीकर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, क्या डेप्यूटी स्पीकर नहीं है? वो भी देखिए डेप्यूटी स्पीकर भी मेंशन हुआ है आर्टिकल 93 के अंदर, तो ये ध्यान में रखना है आपको। खैर अब क्वेश्चन ये है कि स्पीकर कैसे चुने जाते हैं। देखो क्या होता है ना, मैं आपको एक चीज बताता हूं। Om Birla जी, मैंने आपको बताया Om Birla जी अभी तक स्पीकर थे पिछले वाले लोकसभा के लिए। तो क्या होता है कि जब ये नया सेशन स्टार्ट होने जा रहा था, अभी कल जब हुआ था ना ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून को, तो उसके जस्ट पहले सुबह सुबह Om Birla जी स्पीकर के पद से हट गए, क्योंकि यहां पर प्रो टेम स्पीकर आ गए और वो क्या कर रहे हैं, सभी का यहां पर जो शपथ ग्रहण है वो कराने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्या है कि यहां पर यह बोला गया है कि प्रो टेम स्पीकर अपनी पद को खाली कर देंगे क्योंकि स्पीकर का चुनाव होगा।
तो यहां पर क्या होता है कि लोकसभा के अंदर सिंपल मेजॉरिटी के थ्रू लोकसभा स्पीकर चुने जाते हैं। सिंपल मेजॉरिटी मतलब कितना हो गया, 543 मेंबर्स हैं इसके अंदर, मतलब फिर सिंपल मेजॉरिटी मतलब 50% प्लस वन वोट। तो एक तरह से 272 वोट्स चाहिए यहां पर स्पीकर के पोस्ट पर इलेक्ट करने के लिए। तो जाहिर सी बात है रूलिंग पार्टी समय बीजेपी है, एनडीए है, तो उनके पास 290 से ज़्यादा यहाँ पर सांसद हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि एक तरह से लगभग तय है कि Om Birla जी ही दोबारा लोकसभा स्पीकर बनने जा रहे हैं। लेकिन अपोजिशन जो है वो ये कह रही है कि देखिए हम यहाँ पर इसको कंटेस्ट करना चाहते हैं क्योंकि बीजेपी गलत कर रही है, बीजेपी हमें डेप्यूटी स्पीकर का पोस्ट नहीं दे रही है, तो हम यहाँ पर बीजेपी को छोड़ेंगे नहीं, हम भी एक तरह से इसको कंटेस्ट करके रहेंगे। और इसीलिए क्या हुआ है कि यहाँ पर पहली बार चुनाव होगा स्पीकर के पोस्ट को लेकर, मतलब वोटिंग वगैरह होगी। पहले क्या उसकी जरूरत नहीं पड़ती थी, सभी लोग सर्वसहमति से मान लेते थे और वोटिंग का कुछ नहीं होता। लेकिन कल ग्यारह बजे क्या होगा, वोटिंग होगा इसको लेकर, और उस समय पता चलेगा कि रूलिंग जो पार्टी है उसके फेवर में कि, टोटल कितने एमपीज हैं, क्या ऑपोजिशन से कुछ एमपीज रूलिंग पार्टी की तरफ गए हैं, क्या रूलिंग पार्टी से कुछ एमपीज ने वोट किया है ऑपोजिशन पार्टीज को, काफी कुछ कल डिसाइड होगा। लेकिन देखिए यहां पर क्या है ना कि जो स्पीकर का पोस्ट होता है वो बहुत ट्रिकी पोजीशन होता है। ट्रिकी इसलिए होता है क्योंकि आप चुनकर कैसे आ रहे हो, आप किसी दल से चुनकर आ रहे हो, जैसे बीजेपी, Om Birla जी अगर मान लो स्पीकर बनते हैं दोबारा, तो वो कहां से चुनकर आए हैं, राजस्थान से चुनकर आए हैं, और वो वापस से लोकसभा का चुनाव लड़े थे बीजेपी के टिकट पर। तो एक तरह से वो बिलोंग तो करते हैं किसी पार्टी को, लेकिन जब आप लोकसभा स्पीकर के पोस्ट पर होते हो तो आपको ध्यान रखना होता है कि आप सभी को मौका दो, रूलिंग पार्टी के मेंबर्स को भी, ऑपोजिशन पार्टीज के मेंबर्स को भी। और इसीलिए क्या हुआ है, इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ था, कांग्रेस पार्टी की तरफ से जो एन संजीव रेड्डी थे, ये आप देख सकते हो, ये इनको स्पीकर बनाया गया था लोकसभा के स्पीकर। तो इन्होंने क्या किया, मॉरल ग्राउंड रखते हुए, हाई मॉरल ग्राउंड रखते हुए इन्होंने अपने कांग्रेस पार्टी से सदस्यता छोड़ दी। उन्होंने कहा कि मैं कांग्रेस पार्टी का मेंबर नहीं रहूंगा क्योंकि मैं सभी के लिए एक समान दिखना चाहता हूं। फिर इसके अलावा यहां पर कई और स्पीकर्स हैं, जैसे पी ए सांगमा, सोमनाथ चटर्जी, मीरा कुमार, इन सब ने कहा कि देखिए हम भी न्यूट्रल हैं यहाँ पर, लेकिन हम पार्टी से इस्तीफा नहीं देंगे। तो ज़्यादातर यही देखने को मिलता है कि यहाँ पर कोई पार्टी से इस्तीफा नहीं देता है। वैसे सोमनाथ चटर्जी का केस क्या हुआ था, वो सीपीएम लेफ्ट से बिलोंग करते थे। तो यहाँ पर क्या है कि 2008 में लेफ्ट ने अपना कॉन्फिडेंस हटा दिया था यूपीए सरकार से, और उसके बाद क्या हुआ है, सोमनाथ चटर्जी सीपीएम से वो इस्तीफा देते हैं, एक्सपेल कर दिया जाता है, उनको हटा दिया जाता है। तो इस तरह के भी केसेस सामने आए हैं। खैर अभी क्वेश्चन यह है कि इस बार स्पीकर का पोस्ट इतना मायने क्यों रखता है, pm modi 3.o में क्यों इतना मायने रखता है? देखिए मायने इसलिए रखता है क्योंकि पिछले दो बार से क्या हो रहा था, बीजेपी को पूर्ण बहुमत मिल रही थी। 2014 में 282 सीट्स मिला, फिर अभी 2019 में मिला था 300 से ज्यादा सीट्स। अभी क्या हुआ है कि बीजेपी 240 पर आ गई है, मतलब पूर्ण बहुमत खुद के पास नहीं है, और इसीलिए उनको जेडीयू और साथ ही साथ टीडीपी, उनके ऊपर निर्भर रहना पड़ रहा है। और मैं आपको बता दूं, टीडीपी और जेडीयू दोनों ने यहां पर एग्री किया है कि हम बीजेपी के कैंडिडेट को एक तरह से सपोर्ट करेंगे। खैर, जाने से पहले एक और इंटरेस्टिंग चीज यह है कि लोकसभा स्पीकर का रोल क्या होता है, पावर्स क्या होती हैं। देखो, एक तो यह है कि जो स्पीकर है उनको इंश्योर करना होता है कि जो लोकसभा है वो सही से ऑपरेट कर सके, सही ढंग से चल सके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेसी के अंदर। इसके अलावा यहाँ पर जो स्पीकर हैं वो हाउस की जो मीटिंग्स हैं उसको प्रिसाइड करते हैं, डिसिप्लिन लाते हैं। यहाँ पर वो डिसाइड करते हैं कि कौन बोलेगा, कौन अभी नहीं बोलेगा, ऑर्डर को फॉलो किया जाता है। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो स्पीकर हैं उनके ऊपर जिम्मेदारी होती है कि जो एमपीज हैं उनके प्रिविलेजेस और राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाए, कि वो खुलकर इंडिपेंडेंट तरीके से जो उनको बोलना है लोकसभा के अंदर बोल सकें। इसके अलावा यहाँ पर द स्पीकर कैन पार्टिसिपेट. ध्यान रखिएगा, क्या होता है कि कई लोग ये क्वेश्चन आता है कि क्या स्पीकर भी वोट करते हैं। मान लो कोई बिल वगैरह पर वोटिंग हुई तो स्पीकर देखो नॉर्मली वोट नहीं करते हैं, लेकिन मान लो अगर टाई हो जाता है, मान लो कोई बिल आया उसमें हंड्रेड एम पीज एनडीए की तरफ से हैं और हंड्रेड मान लो इंडिया ब्लॉक की तरफ से हैं, तो बिल को लेकर टाई हो गया कि बिल पास होगा कि नहीं होगा, तो उस केस में यहाँ पर जो स्पीकर है वो वोट दे सकते हैं जब टाई होता है तब, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर चीज़ें कई बार चलती हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख पाओगे if there are not enough MPs, क्या होता है कि कोरम बनाना पड़ता है। लोकसभा में कम से कम जितने मेंबर्स हैं उसका टेन परसेंट मेंबर्स प्रेजेंट होने चाहिए लोकसभा को प्रोसीड करने के लिए, चलाने के लिए। तो यहाँ पर टेन परसेंट मतलब कितना हो गया, फाइव फोर्टी थ्री मेंबर्स में से फिफ्टी फोर मेंबर्स प्रेजेंट होने चाहिए। तो वो जिम्मेदारी स्पीकर की होती है। स्पीकर क्या करते हैं, इंटरप्ट करते हैं, रूल्स को अप्लाई करते हैं जब भी जरूरत पड़ती है। स्पीकर जो है एमपीज के अंदर डिसिप्लिन लाते हैं। आपने देखा होगा पिछले वाले लोकसभा में बहुत सारे, मतलब सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा एमपीज को बर्खास्त कर दिया गया था, सस्पेंड कर दिया गया था, जिसकी वजह से बहुत हंगामा भी हुआ था। फिर इसके अलावा यहाँ पर कई बार ये होता है कि अगर कोई बिल जो है वो लोकसभा से तो पास हो गया लेकिन राज्यसभा से नहीं पास हो रहा है, तो ज्वाइंट पार्लियामेंट्री एक तरह से सेशन होता है, ज्वाइंट पार्लियामेंट्री सेशन, उसको भी हेड वाइस प्रेसिडेंट नहीं करते हैं, देखो उसको हेड लोकसभा के स्पीकर ही करते हैं, तो वो पावर होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज है कि बिल कौन सा होगा। कई बार आपने देखा होगा कि पिछले दस साल में कई बार इल्जाम लगा है मोदी जी सरकार के ऊपर कि यहाँ पर कुछ बिल्स को मनी बिल्स डिक्लेयर कर दिया गया है जानबूझकर। अब मनी बिल में क्या होता है, अगर उस किसी बिल को मनी बिल डिक्लेयर कर दिया जाता है तो सिर्फ लोकसभा से उसको पास होना होता है और राज्यसभा से बस औपचारिकता रहती है, राज्यसभा पास करे ना करे डजेंट मच मैटर, ठीक है। तो मनी बिल कौन डिसाइड करेगा कि ये बिल मनी बिल है कि नॉर्मल बिल है, वो भी लोकसभा स्पीकर डिसाइड करते हैं। इसके अलावा देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है एंटी डिफेक्शन लॉ। जो टेंथ शेड्यूल के अंदर डिफेक्शन है उसमें एमपीज डिस्क्वालीफाई होंगे नहीं होंगे। मान लो अगर कांग्रेस पार्टी का कोई मेंबर है, दो मेंबर हैं, वो अगर बीजेपी में जंप हो जाते हैं तो क्या उनको डिस्क्वालीफाई करना चाहिए? नॉर्मल केस में तो डिस्क्वालीफाई करना चाहिए, लेकिन अल्टीमेटली वो पावर होती है स्पीकर के पास। और देखिए स्पीकर की पावर ऐसी है ना कि जनरली उसको कहीं किसी कोर्ट में भी चैलेंज नहीं किया जा सकता। बहुत एक्सट्रीम केसेस में कई बार होता है कि सुप्रीम कोर्ट इस तरह के केसेस को लेता है। और अल्टीमेटली फाइनल यहाँ पर यही है कि जो स्पीकर हैं वो सभी के लिए फेयर होने चाहिए पार्लियामेंट के अंदर। तो ये है दोस्तों, एंड let's see कल सुबह 11 बजे जब सेशन होगा पार्लियामेंट का, तब यहाँ पर फाइनली देखा जाएगा। ऑल्दो एक तरह से तय है कि Om Birla जी, क्योंकि बीजेपी के पास नंबर है, वही बनने वाले हैं, लेकिन पहली बार जैसा मैंने आपको बताया इतिहास में लोकसभा स्पीकर पोस्ट के लिए इलेक्शन होने जा रहा है। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं उनको ओथ कौन दिलाता है इनमें से? बहुत ध्यान से करिएगा इस क्वेश्चन को, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ ये तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कल से हमारा नया Batch स्टार्ट हो रहा है, don't forget this and use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।